एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप एम.ए. फर्स्ट ईयर में हैं और आपने हिंदी साहित्य ले रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मज़ा भी आने वाला है। वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हम बात करेंगे 2016 में जो है हिंदी साहित्य का पेपर प्रश्न पत्र दो किस प्रकार से आया था, उसमें कौन कौन से प्रश्न पूछे गए थे और प्रश्नों को किन प्रकार से करना था, इन सारी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, ये है दूसरा प्रश्न पत्र। द्वितीय प्रश्न पत्र का नाम है आधुनिक गद्य। क्या है मेरे प्यारे दोस्त? तो आधुनिक गद्य है। आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में चेंज हो। आधुनिक गद्य तो आपको पढ़ना रहेगा, बस आप में ये फर्क हो सकता है कि हो सकता है आपने प्रथम प्रश्न पत्र दिया हो या द्वितीय या तृतीय चतुर्थ पंचम, पांच प्रश्न पत्र में से किसी भी प्रश्न पत्र में आपके आ सकता है। थोड़ा बहुत सिलेबस में भी चेंजमेंट हो सकता है, लेकिन उससे कोई आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए देखते हैं। यहाँ पे आपको न्यू नोट करके कुछ दे दिया गया है। बोल रहा है कि प्रश्न पत्र कुल तीन खंडों में विभाजित है, प्रत्येक खंड के दिए गए निर्देशानुसार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मतलब कह रहे हैं खंड को तीन भागों में बांटा गया है, खंड आ, खंड बा और खंड सा। खंड आ का मतलब होता है अति लघु उत्तरीय प्रश्न, खंड बा का मतलब लघु उत्तरीय और खंड सा का मतलब होता है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, चलिए देखते हैं खंड आ में क्या दिया गया है। फिर नोट करके कुछ दे दिया गया है और कह रहा है कि कि कुल दस प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मतलब हमें केवल दस प्रश्नों के उत्तर देने हैं, जिसमें से आपको बारह प्रश्न दिए जाते हैं। ठीक है, उसमें कह रहा है अधिकतम शब्द सीमा पच्चीस शब्दों की है। मतलब कह रहे हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा आप दस पच्चीस शब्द में इन शब्दों को पूरा कर सकते हैं। पच्चीस शब्द के अंदर ही आप अपने प्रश्न को पूरा कर सकते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे जो प्रश्न नंबर एक है उसका का नंबर जो प्रश्न है एक के का नंबर, उसमें कह रहा है प्रेमचंद्र के उपन्यास गोदान में मालती और सरोज का आपस में संबंध क्या संबंध है, ये आपको बताना रहेगा। दूसरा प्रश्न, गोदान के संपादक ओंकारनाथ के समाचार पत्र का क्या नाम है, ये भी आपको बताना रहेगा। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रसाद जी ने चंद्रगुप्त नाटक किस वर्ष में लिखा, ये भी आपको बताना रहेगा। ठीक है, शेखर एक जीवनी के पहले भाग का प्रकाशन वर्ष बताइए, ये भी आपको बताना रहेगा। इसी प्रकार से आगे देख सकते हैं, आधे अधूरे नाटक के चारों पुरुषों के नाम लिखिए, ये भी आपको बताना रहेगा। फिर पूछ रहा है मैत्रेयी पुष्पा के दो कहानी संग्रहों के नाम लिखिए। ठीक है, अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है मन्नू भंडारी के दो कहानी संग्रहों के नाम बताइए। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कुबेरनाथ राय को छोड़कर दो श्रेष्ठ ललित निबंधकारों के नाम लिखने हैं। ठीक है, अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी निबंधों की विकास यात्रा के किस युग से निबंधकार हैं, ये भी आपको बताना रहेगा। फिर अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि डॉक्टर रामविलास शर्मा के व्यक्तिनिष्ठ निबंध किस संग्रह से संग्रहित हैं, ये भी आपको क्या करना रहेगा मेरे प्यारे दोस्त, बताना रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के तीन निबंध संग्रहों का नाम लिखने हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है युधिष्ठिर का समय संज्ञक निबंध के रचनाकार का नाम है, ठीक है। ये आपको इतनी सारे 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 प्रश्नों के उत्तर नहीं देने हैं, इनमें से दो प्रश्न आपको जो नहीं आते वो आप छोड़ सकते हैं, बाकी दस प्रश्नों के उत्तर आपको क्या करने हैं, देने हैं, ठीक है। यहीं से आपका खंड बाय स्टार्ट हो जाता है, मतलब लघु उत्तरीय प्रश्न, इसमें भी कुछ नोट करके दे दिया जाता है और कह रहा है किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, इसमें से केवल आपको पांच सब प्रश्नों के उत्तर देने हैं, ठीक है। फिर कह रहा है शब्द सीमा 200 की है, मतलब आप 200 शब्दों में उत्तर देना है आपको, 210 भी हो सकते हैं और 190 भी हो सकते हैं, ठीक है। मतलब 200 का नहीं, मतलब 200 ही नहीं होगा, ठीक है। जहां तक आपकी बात पूरी हो जाए वहीं पे आप छोड़ सकते हैं। बात करें, नहीं ये भी मत कीजिएगा कि 260 ओ 160 150 पे ही, 290 210 के बीच में रखिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, प्रश्न नंबर एक आपके सामने आ जाता है कि चंद्रगुप्त नाटक की शैली पक्ष, जो शैली पक्ष है वो शिथिल है, एक विश्लेषणात्मक व तथ्यात्मक टिप्पणी कीजिए, ठीक है। उसके बाद फिर पूछ रहा है आधे अधूरे नाटक की परिभाषा, आधे अधूरे नाटक की भाषा पर एक सारगर्भित टिप्पणी लिखना है, ठीक है। उसके बाद फिर तीसरा नंबर आपसे प्रश्न पूछ रहा है शेखर अज्ञेय के ही व्यक्तित्व का प्रतिबिंब है, पठित उपन्यास के आधार पर अपनी राय दीजिए, ठीक है, आपको अपनी राय बतानी रहेगी। फिर चौथा प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि गोदान में ग्रामीण व और शहरी कथना, एक मिनट इसको थोड़ा हल्का सा ऊपर कर लें, हाँ ठीक है। फिर कह रहा है प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि चौथा नंबर प्रश्न कि गोदान गोदान में ग्रामीण और शहरी कथानक के दो ऐसे पड़ोसियों की तरह हैं, ठीक है, जिनकी आपस में बातचीत कम होती है। कथन के समर्थन या विरोध में अपना मत प्रस्तुत कीजिए। कथन आप, कथन के आप समर्थक हैं या विरोधी हैं, इसमें आपको अपना मत बताना रहेगा। अगर आप समर्थक हैं तो क्यों समर्थन है, समर्थन अपना देते हैं, और अगर आप विरोधी हैं उसके तो क्यों विरोधी हैं, ये भी आपको बताना रहेगा, ठीक है। इसी प्रकार से आपके सामने पांचवा नंबर प्रश्न रख दिया जाएगा, प्रसाद की कहानी पुरस्कार मानव मन के अंतर्द्वंद, ठीक है, अंतर्द्वंद का सफल चित्रण करती हैं, सिद्ध कीजिए, ये आपको बताना रहेगा। आपको पांच ही प्रश्न बताने हैं और आपके सामने कुल मिला के आठ प्रश्न रखे जाएंगे, ठीक है। आगे इसी प्रकार से देख सकते हैं छठा नंबर कि कुबेरनाथ राय की निबंध शैली का सदो उदाहरण विवेचना कीजिए, मतलब आपको यहाँ पे उदाहरण के साथ ही सारी चीज़ों को बताना रहेगा। सातवां नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि पठित निबंध सौंदर्य की उपयोगिता का सारांश लिखना है, ठीक है। फिर आठवां नंबर आपसे पूछ रहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल कविता क्या है, ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कविता क्या है बताना है आपको। उसके बाद शीर्षक निबंधक निबंध में काव्य के किन किन तत्वों को रचना प्रक्रिया का आवश्यक समझते हैं, ठीक है, प्रक्रिया में आवश्यक समझते हैं, ये भी आपको क्या करना रहेगा, बताना रहेगा। इसी प्रकार से आपका खंड नंबर सा यहीं से स्टार्ट हो जाता है और जो है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, इसके नीचे भी कुछ नोट करके दिया गया है। और क्या कहा गया है कि निम्न गद्य अवतरणों में से किन्हीं दो के संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए और गद्यगत विशेषताओं का भी उल्लेख कीजिए। आपको यहाँ पे कोई एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा, ठीक है, उस पैराग्राफ को आपको पढ़ना रहेगा। इसमें से केवल दो जो पैराग्राफ दिए गए हैं उन्हीं के क्या करना है, उनके संदर्भ और प्रसंग और व्याख्या को क्या करना है, बताना रहेगा, ठीक है। और उसके जो गद्य में जो विशेषताएं की गई हैं, लाई गई हैं, उन सारी चीज़ों को आपको यहाँ पे नीचे करके उल्लेखित करना रहेगा। जैसे यहाँ पे पहला आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, उसके बाद आपको दूसरा, तीसरा और क्या चौथा करके, और ऐसे ही आपके सामने क्या कितने पाँच और छः, छः रख दिए जाते हैं, जिसमें से आपको केवल दो के ही क्या करने रहते हैं मेरे प्यारे दोस्त, उत्तर देने रहते हैं। I hope ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर समझ में आ गई हैं तो फटाफट लाइक कर दो वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करो, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।